Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम जिस स्पोकन स्ट्रक्चर के बारे में बात करने वाले हैं वो इन सेंटेंसेस को फ्रेम करने में काम आता है, जैसे मैं चाय पीना चाहूँगा, मैं आज खरीदारी करना पसंद करूँगी, मैं उससे बात करना पसंद नहीं करूँगी, आप क्या लेना चाहेंगे। ऐसे सेंटेंसेस जिनमें हम बोलते हैं कि हम किसी चीज़ को या काम को करना पसंद करेंगे या करना चाहेंगे, इसको English में बोलने के लिए हम would like to का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है किसी चीज़ को या काम को करना चाहना या करना पसंद करना। ऐसे सेंटेंसेस को English में बोलने के लिए ये रूल फॉलो होता है। इसके रूल में सेंटेंस की स्टार्टिंग होती है सब्जेक्ट से, सब्जेक्ट के बाद आता है would like to, would like to के बाद आता है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के बाद ऑब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट के बाद अदर वर्ड्स अगर बच जाते हैं तो। ध्यान रखेंगे कि अगर हम नेगेटिव सेंटेंस बना रहे हैं तो वुड और लाइक के बीच में नॉट आएगा, और अगर इंटेरोगेटिव सेंटेंस बना रहे हैं तो ये रूल फॉलो होगा। सेंटेंस की स्टार्टिंग होगी वुड से, उसके बाद सब्जेक्ट आएगा, उसके बाद लाइक टू, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और उसके बाद ऑब्जेक्ट और फिर अदर वर्ड्स। चलिए अब इस पर बेस्ड कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं जिससे आपको इसका मीनिंग पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। मैं चाय पीना पसंद करूंगा या मैं चाय पीना चाहूँगा। I would like to drink tea. I would like to drink tea. यहाँ पर देखिए सब्जेक्ट हमारा आई है, सब्जेक्ट के बाद would like to आ रहा है, उसके बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो कि है ड्रिंक और उसके बाद ऑब्जेक्ट जो है टी। वो डॉक्टर बनना चाहेगा या वो डॉक्टर बनना पसंद करेगा। He would like to become a doctor. He would like to become a doctor. वो एक गाना गाना चाहेगी या वो एक गाना गाना पसंद करेगी। She would like to sing a song. She would like to sing a song. मैं आज खरीदारी करना चाहूँगी या मैं आज खरीदारी करना पसंद करूँगी। I would like to shop today. I would like to shop today. मैं उससे बात करना पसंद नहीं करूँगी या मैं उससे बात करना नहीं चाहूँगी। I would not like to talk to him. I would not like to talk to him. वो इस सवाल का जवाब देना पसंद नहीं करेगा या वो इस सवाल का जवाब देना नहीं चाहेगा। He would not like to answer this question. He would not like to answer this question. क्या आप टहलने के लिए जाना पसंद करेंगे या क्या आप टहलने जाना चाहेंगे? ये इंटेरोगेटिव सेंटेंस है तो रूल के according would you like to go for a walk?
Would you like to go for a walk? आप क्या लेना चाहेंगे या आप क्या लेना पसंद करेंगे? What would you like to have? What would you like to have? क्या तुम बर्गर खाना पसंद करोगी या क्या तुम बर्गर खाना चाहोगी? Would you like to have a burger? Would you like to have a burger? इस वीडियो में इतना ही। I hope आपको इससे कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and don't forget to press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।